पुशामदीद रमजान इश्ख है सहरी ट्रांस्पिशन और आप लोग भी इतने घरों में सहरी कर रहे होंगे हमारे आप भी चुके इस तक सहरी के लिए सब लोग मस्रूफ है आज उन्हें जो टॉपिक रखा हुए जो मौजू जिसके उपर बात करें है वो है शिर्क और य दर्बार पे चले जाएं फिलाम बजार पे चले जाएं बहां जाकर हम दूआ मांगें क्या ये इस जुम्रे में आएगा या ये इस से फर्ग कोई चीज है बिसम ललह रहुमान रहीं देखें जो मुकामात मुकदसा हैं इसलाम के उनका एहतराम उनके जाके उनके वसीले से मांगना इसमें कोई इशकाल नहीं है राधरा नहर सुन्नत के मुफ्ती माशालला से सारी दुनिया में तबलीग की जिम्मेदारी उठाने वाले डॉक्टर साम मौजूद हैं यहाँ पर वसीला जाइज हैं मुकामात मुखदसा का हो या उन हस्तियों उन हस्तियों का हो जो इत बनासा वज़ात करदूं मैं आपका आपने जब मफगराम की अपचदा करी तो इसमें कहा आपने कि शिर्क ना करें बंदा उसके अलावा जो जो गुना मर्दी आए करें मैं सब गुना माफ कर दूगा शिर्क माफ नहीं करूँगा बिल्कुप अल्ला ने कहा है खुदरा रखता है जिस चीज़ को मर्जी बख्ष दे लेकिन ये एक गुना वो है जिस पे इसका बादा है कि इसको हर्गिस नहीं बख्षेगा मैं ये अर्स करूँगा आप से कि जब ये हदीस बयान की जाए इसके साथ इसकी तफसील भी दी जाए जब ये बयानी की जाए तो साथ में इसके तश्रीफ भी दी जाए कि देखें गुना की जाए तो आला दे नहीं रहा नावजु बिल्ला हमारा तो इमानी नहीं कर लागो किसी गुना की जाए दे देगा नहीं इसको एक तश्वीर समझ लो कोई भी गुना बड़ा देखेंगार है गुनाओं से बच नहीं सकता वो मासुमीन की जाए ती जो गुनाओं से मबरा थी लेकिन हम इनसाने हमसे होगा गुना उसने का बैब बख्षूँँगा लेकिन जान बूच के जो गुना करो उस गुना पे तुम काइम रहो उस गुना गुनाए कभी रख उसको माफ नहीं करूँगा तुम्हें आखली वक्त तक तौफिख नहीं होई कि मेरी बारगाम आके तुम मुझसे तौबा करते हैं पना मांगते हैं अपने गुनाओं सो ताइब होके मेरे पास आते हैं तुम आखली सांस तक अपने गुनाओं पे जमे रहोगे मैं माफ नहीं करूँगा ऐसे शक्त तौफिशर आपने कहा वसीला तो मैं इसमें एक चीज़ पूछना चारी हूँ अज़त इसा अनसे बड़ा तो कोई नभी फिर मादरजाद नभी फिर बगार बाप के पैदा हुवे नभी यानि रूम आज़त इसा लाइससलाम रूम तो अब उनके बारे में अगर लोग एक हद्स जादा वो तड़ावस करते हैं उनके इसादा मुबालगा करते हैं तो अल्ला ताला ने उनको भी रोग दिया है कि जिनको तुम अल्ला के लावा पुकारते हूँ वो शरीक मैं आपसे क promise I'm गिसी और बुरान और फिय्लम जादा वारे में इसाद ऐसा करती हे है हुआ बात करते हैं कि मैं मट्री की मूरत बनाता हूँ फूकता हूँ तो परिंदा बन जाता है मैं बर्स के मरीज को हाथ लगाता हूँ वो शिवाइब हो जाता हूँ मैं मादर्जाद अंधे को हाथ लगाता हूँ तो उसकी बिना ही लोड़ जाती है लेकिन किस तरह बिएजनिल्ला और अल्ला खुद फर्माता है कि मेरे इजन से सब कुछ काम करता है लेहाजा मालू हुआ कि इजन अल्ला का होता है और अमल बंदा कर रहा होता है और एकिन मिन दूनिल्ला यानि कि अल्ला के मुकाबल किसी को पकारना अल्ला के मुकाबल किसी को हेलपर समझना कुफार और मुश्रिकी ने मक्का यही तो करते थे अल्ला के मुकाबल इन चीज़ों का सब करते थे तो हम अल्लाह के मुकाबल नहीं बलके बिइजनिल्लाह अगर कोई पड़े इतनी आयत पड़े तर इसका मतल़ कोई शफात नहीं करेगा लेकिन जिसको अल्लाह तबारक बताले इजन आता फरमाएगा और आपने का मजारात पर जाने के देखें और इजन हजुर्ण पाक को ही अता किया जाएगा उनके लावा तो कोई रहसती नहीं हमारा मानना है ये कि वही शाफियल मुरसलीन है रसूलों में से तमाम रसूलों में से भी शफात का अगर दरजा किसी को है तो वो हमारे नभी पाक पहली शफात होगी ही पहले ही कि आख़ए काईनात हुजूर्ण अकरम अगरे शफात का दरवादा मैं खरूँगा सबसे पहले मुझे इजन दिया जाएगा और वो जो नफसी नफसी पुकार रहे होंगे वो सारे के सारे मेरे लिवाए हम्द मेरे जंडे तरे जो हम्द का जंडा उसमें जमाओंगे मैं अल्ला की बारका में जाओंगा और पहली शफात क्या होगी कि ए रब्ब काईनात हिसाब और किताब का अगास फर्मा दे ये जो योम हशर का दिने बड़ा तबील हो गया लोग बिल्कुल मर गए किसी को इधर तक पसीना किसी को इधर तक पसीना और गरम हवाएं और सूरज सवानी वस्सारी चीज़े हैं लेकिन मैं यहां पर यह बताऊंगा कि आपने जब फर्माएं वज़ारात पर जाने के लिए देखें कुरान मजीद वुरहन रशीद जब ये कहता है ऐसी ताजीम अबादत बन जाती है और अबादत अल्लह के अलावा किसी की नहीं की जा सकती अब अगर कोई अपना नभी समझ कर वली समझ कर असाधिदा समझ कर मुर्शिद समझ कर अब अगर कोई ताजीम करता है तो ऐसी ताजीम अबादत नहीं इतात बनती है और इतात अल्लह की भी इतात रसूल की भी यानि अबादत फक्त अल्लह की लेकिन अकीदा क्या था खुदा खुदा समझकर जब ताजीम करेंगे अबादत है खुदा का गेर समझकर नभी समझकर ताजीम करेंगे इतात है तो इबादत और इताद को जो बारीक साथ किया है आप मजार पर जाते हैं किसी फर और आप इस नकीदे के साथ कि ये लिन्हा का बंदा है अल्ला का महरू का विली है ये खुदा नहीं है ये समझकर आप उसकी ताजीम करेंगे तो इतात कहलाएगा ये अदब कहलाएगा ये अदब कहलाएगा ये अबादत नहीं कहलाएगा लेकिन अगर आपने किसी को खुदा समझ कर आप किसी नभी की वारगाह में चले जाए खुदा समझ चाहे वो जिन्दा हो चाहे वो इंतिकाल कर गया अगर खुदा समझ कर आपने उससे खिताब कर लिया तो शिर्क हो जाएगा तो खुदा का बंदा समझ कर जितनी भी ताजीम करेंगे वो ताजीम का इंतिहा पर भी चले जाएगे तो अज़ूर एकरम ताज़दार काइना सललाहु आरिए वसलम की कि खबर अनवर से तोस्ल कर बारिशों की अमल मुमीन आईशा से लिका से किसी ने कहा कि बारिश नहीं हो रही आपने फरमाये कि रसुल ला की कबर अनवर है वहां सुराख किया आज भी वो अलामती सुराख वहां पर मुजूद है वो इतनी बारिशे हुई जब आसमान ने देखा बराहराथ हया आई इतना वर्ता कि वो आमुल फत्क बन गया वो खुशहाली का साल बन गया कुछ चीजे समझने के लिए मैं कोट करके आपके सामने पेश के लिए ताकि आप उसे ज्यादा बेहतर समझा सके इसी आयत मुबारका कि जिसको मैंने शुरू में भी रखा था और उनों ने ल्ला को चोड़कर अपने आलमों और मशायख को रब बना रखा है ये सुरत तौबा ये क्या है मिन दूलिला अल्ला को छोड़कर मिन दूलिला हाजी ये बुनियादी चीज़ है लेकि इसकी तर्मिजी और अबने माम अबने कसीर ने भी जो एक इसकी तफसीर है कि इस आयत कुरान तो अधी बिन हातिम ने जो कि रस्रानी थे उन्हें ने कुरान के इस बियान के बारे में नबी पक स्लिला अल्यवयू से बजाहत को चीए कि कि हमने इसलाम से पहले कभी आखा को रब नीब नया था था पिर जिसके जो आप पकारे हम उने नहीं मानते थे लिल्ला के लावा फिर कुरान ने ऐसा क्यूं कहा तो इस पर नबी पाक अल्हाले वाले वाले विसल्म ने अद्धी रजिल्ला अन्हों से द्रियाफ किया क्या यहुदों नसारा इन पेश्वाओं को हक नहीं देते थे कि वो जो हुक्म ने उसे मान लिया जाए और हलाल और हलाल और हराम के भरे में भी हुक्म जारी करें का उने अफियार नहीं दे रिरखा था और क्या उनकि Tomahat प्यूह किया रहता था तो अधी बिन हात्म ने तस्दीक की कि बिल्कुल ऐसा ही है उन्हे ईन्हे हुक्म का फियार हासल था तो नबी पाक स्राव रूल्य वाल वाल्य वेसरी ने फर्माया यही उनको रभ बनाना है कुरान ने इसी माने में उनकी रभ लिए की बाती है वला तकूल लिमा तस्थु ऐसने तुम आदा हलालु वाधा हरामु लितफरु अललाहिल कजीम قرآن میں اللہ نے واضح فرما دیا کہ کسی کو طاقت نہیں یا تو اللہ کو یہ ہے یا اس کے نبی کو ہے جس طرح فرمایا یہ نبی ہے جو تم تو ناپاک چیزوں پر تمہارے کو حرام کرتا ہے حلال اور پاکیزہ چیزیں تمہارے لئے حلال کرتا ہے یہ مقام دیکھیں دو چیزیں اللہ کی شانی ہے کہ جو کہتا ہے وہ ہو جاتا ہے اور نبی کی شانی ہے کہ آپ نے جو فرما دیا وہ دین بن جاتا ہے تو جو لوگ یہ سوچ کر جاتے ہیں کہ یہاں سے ہمیں بیٹے مل جائیں گے یہاں سے ہمیں صحت مل جائے گی یہاں سے ہماری رزق کھل جائے گا یہاں سے ہماری عمر لمبی ہو جائے گی اور میں تمام اولیاء اکرام صحابہ اکرام انبیاء اکرام کی ماننے والی لیکن یہ کہنا ہے کہ جی اس دروازے سے گزر جائیں گے تو ہم جنت کا ہمارے پاس گارنٹی آ جائے گی کہ ہم جنت سے گزر گئے ہیں یہ چیزیں جو ہیں یہ کس زمرے میں آئیں گی حد ادب کے یہ ان کا عدب حد سے بڑھتے ہوئے کہیں ہم اللہ تعالیٰ کی حد اس میں تو نہیں ہے وہ جو ان کو کہا گیا لا تغلو فی دینکم ولا تقولو ارلہاق انما مسیح عیسی ابن مریم وصل اللہ وکلیمتو کہ غلو نہ کرو غلو کیا تھا کہ انہوں نے عیسی ابن مریم کو اللہ کا بیٹا بنا لیا نہ اللہ کے برابر کسی کو بناو نہ اللہ کا بیٹا کسی کو بناو نہ اللہ کے مقابل کسی کو بناو ہم نے نبی کو اللہ کا عاجز سمجھا ہم نے نیازمند سمجھا ہم نے ولی کو اللہ کا نیاز بے نیاز تو اللہ کی ذات ہے ٹھیکنہ نہ اللہ کا مقابل کیا یہ وہ ساری صورتیں ہیں جس کو غلو کہا گیا ورنہ صحابہ اکرام دوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے نبی کے عدب میں حد کر دی اگر مجھے آپ ایک گھنٹہ دے میں صحابہ کے ایسے ایسے واقعات بتا دوں جس کو عقل تسلیم کرنے سے انکار ہے نبی کے عدب میں جس نے کل مرانا نے کہا تھا کہ وہ ٹھوکر لگی صحابی حضور کے بعد اس جانے ٹھوکر کھا کر گئے تو گجھے کیوں ٹھوکر کھا رہے ہو کہ میں نے رسول اللہ کو ایسا کرتے دیکھا تھا حبیب رب اللہ محمد شفی روز جزا محمد حبیب رب اللہ محمد شفی روز جزا محمد حبیب رب اللہ محمد شفی روز جزا محمد نگاہ کا مدام محمد خیاد کا آسرا محمد یہی ہے زخمیں جگر کا مروں یہی ہے زخمیں جگر کا مروں انہی کا ہے اس اسم اعظم قرار بے توبیوں کو آرہ قرار بے توبیوں کو آرہ زبان سے جب کہتے یا محمد دروت بھیجا ہے خود خدا نے دروت بھیجا ہے رموز کون کے کون جانے رموز کون کے کون جانے کہیں وہ محبوبِ کبریاں تھے کہیں وہ محبوبِ کبریاں تھے کہیں لقب میں اپنی اقبار سوارتا ہوں میں اپنی اقبار سوارتا ہوں انہی کو پیہوں پکا کرتا ہوں انہی کو پیہوں پکا کرتا ہوں میری زبان پر ہے یا حبیبی میرا مزیحہ ہے محمد زبان پر محمد کا نام آگے لنک کر دیجئے اس کو میری زبان پر ہے یا حبیبی میں اپنی اقبار سوارتا ہوں انہی کو پیہوں پکا کرتا ہوں میری زبان پر ہے یا حبیبی میرا مزیحہ ہے محمد سبحان اللہ ڈاکٹر جمیل لاتور صاحب سب کو اپنے جیسے ہی عالم مہر وہ سمجھتے ہیں آپ خود گن گنا دیجئے تھوڑا سا جو کلام آپ ان سے پلیس فرمائش کر رہے ہیں مجھے ایکچولی وہ یاد نہیں ہے کچھ تھوڑا بہت رہتا ہے کیونکہ باقاعدہ پڑھنے کے مواقع کم ملتے ہیں میں چارہ تک خالیل محمود صاحب کا جو کلام ہے وہ زبان پر محمد کا نام آگیا ہے زبان پر محمد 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 سبinta محمد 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 کوئی رات کوئی رات पिकड़े नहीं देता और पिकड़े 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 मत देता बस नाम मुहम्मद का ना गया है कि मजा जब है सारी कार महशन के ते मजा जब है गुलामा के आए है मुदे को हमारा गुलामा के आए है मुदे को हमारा मेरे पास कुछ भी ना था बस नबी का वसी लाही का आए है अबी का वसी लाही का आए है स्भानाला स्भानाला जनाब खत्मी मर्तबस से ये जहन में उनका जो था कहते हैं कि सोचा बड़े प्यार से ये सोचा रब काइनात ने खालिक काइनात ने बड़े प्यार से ये सोचा खालिक काइनात ने कि दुनिया में अपना सबसे हसी इसिम बेज़ दूं सोचा ये खालिक काइनात ने बड़े प्यार से कि दुनिया में अपना सबसे हसी इसिम बेज़ दूं पर महभूब के बगएर रहूंगा किस तरह साया यहीं रखलू जिसम भेज दे अच्छा बाव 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 क्या बात है